अस्सलाम वालेकुम guys welcome back to my channel Husna status. आज मैं बहुत मूड में ब्लॉग बना रही हूँ क्योंकि आज मैं बहुत बार ट्राई कर चुकी हूँ। अस्सलाम वालेकुम बोल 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 के आपको वो वीडियो भी एडिट कर दूँगी। लास्ट में आप लास्ट तक बने रहिएगा। आशा करती हूँ कि आप सब लोग मेरे व्यूवर्स बहुत ठीक ठाक होंगे और मैं भी ठीक हूँ। बहुत दिन, दो तीन तीन चार दिन से मैंने वीडियो अपलोड नहीं की क्योंकि आपको तो पता है मेरी तबीयत ठीक नहीं चल रही है, इसीलिए मैं वीडियो नहीं बना पा रही हूँ। आज हम बनाने के लिए, आज फ्राइडे है, ये सैटरडे के दिन आपको वीडियो आ जाएगा। फ्राइडे के दिन बना रही हूँ। आप सब लोगों को जुम्मा मुबारक और अपना दुआ में ज़रूर याद रखिएगा हमें भी। और चलिए आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। आज मैं थोड़ा कुकिंग भी करूँगी ब्लॉगिंग में और क्या पता नहीं क्या क्या करने वाली हूँ शाम तक, जो भी होगा वो हम करते जाएंगे, वीडियो बनाते जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं।
अच्छा, हमारे गांव में लगातार बारिश चल रही है तो बहुत बहुत हालत ख़राब हो गई है। मैंने भी शॉप पर बहुत बहुत दिन से नहीं गई हूँ क्योंकि बारिश भी है, तबीयत भी ठीक नहीं है, इसीलिए मैं बाहर शॉप बाहर ही नहीं गई हूँ। और मेरे शॉप के पास की हालत बहुत ख़राब है कि बहुत लोगों के घरों में पानी भर गया है। उसकी वीडियो भी मैं आप सब लोगों को शेयर कर दूँगी क्योंकि बहुत हालत ख़राब है हमारे एरिया में। मेरे जो शॉप के पास घर वगैरह छोटे छोटे जो घर रहते हैं ना, वो सब घरों के घरों में पानी घुस गया है और शायद एक घर भी नीचे पड़ गया है, पता नहीं क्या हालत हो गई होगी उधर। बहुत पानी भर चुका है उधर क्योंकि उधर चारों तरफ का पानी बहुत आता है, इसीलिए ऐसे उधर पानी बहुत ज़्यादा भर गया है। मुझे भी पता नहीं है कि मेरी शॉप की हालत क्या हो गई है। तो मेरी शॉप तो बहुत ऊपर है, लेकिन फिर भी अल्लाह सबकी हिफाजत करे क्योंकि वो बहुत लोगों के घरों में पानी भर के बहुत हालत ख़राब हो गई है। अल्लाह करे के सबके अल्लाह बहुत अल्लाह ताला सबकी हिफाजत करे क्योंकि बहुत परेशान है। बारिश में कहाँ जाएंगे लोग क्योंकि घरों में पानी भर गया तो बहुत हालत ख़राब होती है। और किसी का घर भी टूट गया है, मैं न्यूज़ पे देखी थी। और क्या बोलूँ समझ में भी नहीं जा रहा क्योंकि इतनी बारिश लगातार होती रहेगी तो अभी बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। अल्लाह जो भी करें ठीक करें बस। चलिए मैं कुकिंग कर कुकिंग कर लूँगी। मैं आज बीफ का सुक्का बनाऊँगी, सुक्का थोड़ा ग्रेवी जैसा बनाऊँगी क्योंकि वो मैं जल्दी जल्दी शॉर्टकट में बनाऊँगी। मैंने तीन टमाटो लिए हैं, तीन टमाटो काट लिया है और सूखी मिर्ची को मैंने पीस लिया है। सूखी मिर्ची को पीस के उसमें डालूँगी। आप देखते जाइएगा और जल्दी से बन जा बन जाने वाला है ये। अभी डालेंगे सूखी मिर्ची को मैंने मसाले से सूखी मिर्ची को मैंने पीस लिया है अच्छे से। मैं सूखी मिर्ची का आप मेरे वीडियो में जाकर देख सकते हैं मैंने कैसे पीसा था। और मैंने गरम मसाला डाला, थोड़ा अदरक लहसुन डाला।
जितना आपके टेस्ट के हिसाब से डालेंगे और जल्दी से बनने वाला गोश्त है ये बीफ का मसाला। अब मैं इसको मैं गोश्त डाल के मिक्स कर दूँगी अच्छे से। मैंने अच्छे से धोकर रख लिया है। मैंने बोनलेस बीफ लिया है, अभी डालेंगे साल्ट उसमें। मैं क्वांटिटी नहीं ली हूँ क्योंकि क्वांटिटी के हिसाब से नहीं कर रही हूँ, मैं जल्दी जल्दी बनाना चाहती हूँ, इसीलिए मैंने पूरा मिक्स कर दिया है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत टेस्टी बनेगा। जो घंटे ना घंटे लग जाते हैं कुक करने में, लेकिन ये दस मिनट का काम है। दस मिनट यानी कि जब तक बीफ नहीं गल जाता, बीफ भी ऐसा करने से जल्दी गल जाता है, कुकर में भी रखने की ज़रूरत नहीं है और बहुत टेस्टी होगा बीफ। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। ये मेरा भटकल का भटकल का या इधर कैसा बोलते हैं, इधर बैंगलोर साइड तो ऐसा नहीं बनाया जाता, लेकिन जो मैंगलोर मैंगलोर भटकल है ना, उधर बनाया जाता है ये सब। अभी डालेंगे धनिया पत्ता। धनिया पत्ता को ऐसे ही कट करके मैं उसमें डाल दूँगी, मिक्स कर दूँगी। मिक्स करके अब उसके ऊपर थोड़ा सा तेल और हल्दी डाल के मैं गैस पे चला, चढ़ा दूँगी। बहुत टेस्टी बनेगा, एक बार ज़रूर ट्राई किए, घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे सर्दी है इसीलिए बात करने में थोड़ा प्रॉब्लम हो रही है, तो अभी तक थोड़ा बुखार भी कम नहीं हुआ है, तो इसीलिए मुझे ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। तो आप सब लोग मेरी बात पर ज़्यादा <laughs> ध्यान मत दीजिएगा। और मैं वीडियो बनाते इतना परेशान हो जाती हूँ, पूछिए मत, क्योंकि इतने बार ट्राई करती हूँ मैं वीडियो बनाने का, इतना बार ट्राई करती हूँ, उतने बार ट्राई कर कर के बनाती हूँ। अभी तेल डाल दिया, हल्दी डाल दिया, मिक्स कर देना, मिक्स कर देना है उसको। मिक्स करके आ, ये ढक्कन आप उसका जो प्लेट ढक के आप उसको स्लो गैस में रख देना है। जब तक वो बीफ गल नहीं जाता तब तक आपको ढक के रख देना है। मिक्स करके मैं उसको ढक के रख दूँगी। हाँ, हमारा बीफ पक्के तैयार है, बहुत टेस्टी बनेगा, आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। देखिए कितना टेस्टी लग रहा है, देखने में ही इतना टेस्टी लग रहा है तो खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। आप चाहे तो थोड़ा सा पानी डाल के पानी डाल के थोड़ा ग्रेवी के जैसा भी कर सकते हैं और इसको अब एक थोड़ा तेल डाल के रोस्ट भी कर सकते हैं, क्योंकि बहुत टेस्टी लगेगा। मैं ऐसे ही उतारूंगी क्योंकि मुझे चावल के साथ खाना है, तो ऐसे ही उतार दूंगी मैं और बहुत ही टेस्टी बनेगा। आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, मुझे बहुत पसंद है ऐसा बनाना, जैसा छिल्ली बनती है ना वही।
बाप रे बाप। बर्फ बर्फ हर जगह है पानी है। हाँ। पूरी गली भर गया ना ये।
देखा ही होगा क्या हालत हो गई है, बहुत बुरी हालत है। कब बारिश ख़त्म होगा पता नहीं चल रहा। बहुत लोगों की बहुत हालत ख़राब है। चलिए मैंने, मैं आज का ब्लॉग यहीं ख़त्म करती हूँ क्योंकि आज इतना ही शूट किया है तो कल हम ज़रूर मिलेंगे इंशाल्लाह। आप भी दुआ कीजिएगा कि मैं वीडियो ज़रूर रोज़ बना पाऊँ और फ़ुर्सत ही नहीं मिलती है वीडियो बनाने की तो मैं बिल्कुल बना नहीं पाती। तो चलिए मैं कोशिश करती हूँ रोज़ ब्लॉगिंग ब्लॉग करने की। तो चलिए बाय, अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआ में याद रखिएगा, ख़ास करके मेरी सेहत के लिए सब लोग मेरे मेरे व्यूवर्स दुआ कीजिएगा। ओके बाय, अल्लाह हाफिज़, बाय।